हेलो फ्रेंड्स, आज हम संविधान निर्माण के समय एक ऐसा मुद्दा जिसके ऊपर बहुत गर्मा-गर्म बहस हुई कि आरक्षण किसे दिया जाए, इस मुद्दे पर बात करने चल रहे हैं। जब संविधान सभा अपना काम करने जा रही थी उस समय संविधान सभा के सामने एक बड़ी चुनौती थी कि ऐसे कौन से लोग हैं जिनको आरक्षण की आवश्यकता है, और ये एक ऐसा प्रश्न था जिस पर जो संविधान सभा के सदस्य थे उनकी राय अलग-अलग थी। संविधान सभा की शुरुआत पंडित नेहरू के उद्देश्य प्रस्ताव से हो चुकी थी। 13 दिसंबर 1946 को पंडित नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव जो अपना प्रस्तुत किया था, जो संविधान की प्रस्तावना है, उसमें स्वतंत्र भारत के संविधान की जो रूपरेखा है, जो एक फ्रेमवर्क था जिसके अंतर्गत संविधान सभा को संविधान निर्माण का काम करना था, वो लगभग पूरा सुझाया गया था। पंडित नेहरू ने अपने उद्देश्य प्रस्ताव में कहा था कि हम लोग जो संविधान बनाने जा रहे हैं वो भारत का संविधान कैसा होगा, उसकी आउटलाइन उन्होंने बताई थी कि भारत का संविधान स्वतंत्र, संप्रभु गणराज्य की स्थापना करने वाला होगा। पंडित नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव में भी रखा था कि जो संविधान बनने जा रहा है ये संविधान लोगों को न्याय प्रदान करेगा, सामाजिक समानता, स्वतंत्रता ये प्रदान करने वाला है। सभी को न्याय, समानता, आर्थिक और सामाजिक समानता, स्वतंत्रता, ये जो आदर्श थे, इन आदर्शों की बात पंडित नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव में की थी। इसके अतिरिक्त उद्देश्य प्रस्ताव में लोगों को यह आश्वासन दिया गया था कि जो ऐसे अल्पसंख्यक लोग हैं, दलित लोग हैं, जो पिछड़े और दमित लोग हैं, उनको विशेष रक्षात्मक प्रबंध किए जाएंगे, उनके कल्याण के लिए हर संभव कोशिश की जाएगी। ऐसे समाज के जो हाशिए पर लोग हैं उन लोगों को हर संभव प्रयास किया जाएगा कि बेहतर जीवन दिया जा सके, मतलब उनके अधिकारों की सुरक्षा की जिम्मेदारी भी इस उद्देश्य प्रस्ताव में कही गई थी। ओके, तो इस प्रकार संविधान बनना चालू हुआ। तो उद्देश्य प्रस्ताव के जो आदर्श थे, इन आदर्शों को लेकर के आरक्षण किसे दिया जाए, इस बात को उठाया गया। एन जी रंगा जो एक समाजवादी विचारों के व्यक्ति थे और किसान आंदोलन के नेता थे। कौन थे? एन जी रंगा।
ये पहले ऐसे नेता थे जिन्होंने ऐसे अल्पसंख्यकों, आदिवासियों, इनके हितों की ओर संविधान सभा में लोगों का ध्यान खींचा। इन्होंने अपने संबोधन में कहा कि अल्पसंख्यक की परिभाषा आर्थिक स्तर पर तय की जानी चाहिए। एन जी रंगा का कहना था कि ऐसे लोग जिनको आरक्षण की आवश्यकता है, वो सही माने में जो गरीब हैं, दबे कुचले लोग हैं, उनको आरक्षण की आवश्यकता है। इन्होंने गरीबों के लिए और जो ऐसे दबे कुचले लोग थे, सर्वहारा लोग थे, उनके लिए इन्होंने कहा कि उन्हें आरक्षण की आवश्यकता है। इन्होंने कहा कि पंडित नेहरू के इस उद्देश्य प्रस्ताव से काम नहीं चलने वाला है, उद्देश्य प्रस्ताव से कुछ नहीं होगा। इन्हें जो ऐसे लोग हैं इन्हें सहारे की जरूरत है। एक बड़ा था सेंटेंस उन्होंने कहा, इन्हें सहारे की जरूरत है, इन्हें सीढ़ी चाहिए, सीढ़ी चाहिए और सहारे की बात की। इन्होंने कहा कि पंडित नेहरू ने जो उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया है बड़ा स्वागत योग्य कदम है। अच्छा लग रहा है कि सबको सामाजिक समानता मिलने जा रही है, स्वतंत्रता मिल रही है, सबको न्याय का अवसर प्राप्त होगा। लेकिन जब तक ये वास्तव में नहीं प्राप्त होता या इसको प्राप्त होने के लिए आवश्यक व्यवस्था नहीं की जाती, तब तक इन प्राविधानों का कोई मतलब नहीं रह जाता। उन्होंने कहा कि जो समाज के ऐसे लोग हैं उन्हें जो अधिकार दिए जा रहे हैं उसके लिए आवश्यक परिस्थितियां तैयार की जाएं, जिससे कि उनको लगे कि हाँ, उन्हें जीने का अधिकार मिल गया है, वो स्वतंत्र हैं, वो संघ बना सकते हैं, अपने विचारों को व्यक्त कर सकते हैं और अपने जीवन को एक दिशा दे सकते हैं। इस समाज के लोगों को अपनी अन्य नागरिक स्वतंत्रताओं का भी बोध हो जाए और उनको प्राप्त होने लगे, तब जाकर के इन प्राविधानों की सार्थकता होगी। एन जी रंगा ने कहा कि संविधान सम्मत अधिकारों को लागू करने का प्रभावी इंतजाम होना चाहिए। एक शब्द में अगर हम कहें तो एन जी रंगा की चिंता थी कि जो ये प्राविधान किए जा रहे हैं, ये प्राविधान सही रूप से लागू किए जाएं, जिससे प्रभावित जनता को पूरे लाभ मिल सके। ओके, एन जी रंगा ने जो संविधान सभा में मौजूद लोग थे और जो दलित जातियां थी, पिछड़े हुए लोग थे, उनके प्रतिनिधित्व के बीच जो गहरी खाई थी उसकी तरफ भी एन जी रंगा ने लोगों का ध्यान खींचा। ध्यान रहे, संविधान सभा में 33 मेंबर्स दलित जातियों के थे, एन जी रंगा ने कहा कि जो दलितों का प्रतिनिधित्व करने वाले लोग यहाँ संविधान सभा में हैं, उनके और दलितों के बीच जो सामाजिक खाई है वो बहुत बड़ी है, और अगर हम कहें तो वास्तव में वो सही उस तबके का प्रतिनिधित्व नहीं करते। वो ऐसे लोग हैं जो पढ़े हैं, शिक्षित हैं, हैं और जो हाशिए पर व्यक्ति है, ऐसे जो आदिवासी समाज के लोग हैं, उनमें और इन प्रतिनिधियों के बीच बहुत बड़ा अंतर है। इसकी ओर भी इन्होंने ध्यान खींचा। इन्होंने कहा कि इन सदस्यों की जिम्मेदारी है कि संविधान सभा में उनके प्रतिनिधि होने के नाते ये भरसक प्रयास करें और इस समाज के लोगों को उनके अधिकार दिलाएं। एन जी रंगा ने यही नहीं, एन जी रंगा ने आदिवासी समाज को भी इसमें शामिल किया। उन्होंने कहा कि जो भारत का आदिवासी समाज है उसको भी इस प्रकार के अधिकारों की आवश्यकता है। आदिवासी समाज के एक बहुत बड़े नेता उस समय संविधान सभा में थे, मिस्टर जयपाल सिंह। जयपाल सिंह जयपाल सिंह ने एक बहुत प्रभावी भाषण संविधान सभा में दिया। जयपाल सिंह ने कहा कि आदिवासी समाज के होने के नाते शायद लोगों को यह समझ है कि इस विषय पर हमारी ज़्यादा समझ नहीं होगी, लेकिन अगर हम कहें तो भारत में जिस समाज के साथ सबसे ज़्यादा अत्याचार हुआ है, जिस समाज को सबसे अधिक दबाया गया है, वो समाज हमारा समाज है। हमारे समाज का जो इतिहास है, लगभग 6000 वर्षों से हमको निरंतर दबाया गया, सताया गया, हमको अपने स्थानों से विस्थापित किया गया। हम लोग जहां रहते थे उन स्थानों से बार-बार हमको खदेड़ा गया। लोगों ने हमसे सामाजिक दूरी बना करके रखी। मतलब भारत के गैर मूल निवासियों के द्वारा लगातार हम आदिवासियों का शोषण होता रहा। जयपाल ने कहा कि हमें बड़ा भरोसा है, पंडित नेहरू ने जो उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया है कि जिसमें लग रहा है कि सामाजिक न्याय मिलने वाला है, स्वतंत्रता मिलने वाली है, हमें हमारे अधिकार मिलने जा रहे हैं, तो हम पंडित नेहरू के आश्वासन में विश्वास करते हैं। लेकिन हम चाहते हैं कि जो आदिवासी समाज और शेष समाज के बीच दूरी है, जो भावनात्मक और भौतिक फासला है, उसको कम करने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि हम प्रेम चाहते हैं, हम मेल जोल चाहते हैं, हम चाहते हैं कि शेष समाज के लोग हमारे साथ उठे बैठे, हमसे दूरी न बनाएं और हमको भी अपने साथ अवसर दें। जयपाल सिंह ने कहा कि आदिवासी समाज के लोग यद्यप समाज में अल्पसंख्यक नहीं हैं, उनकी संख्या पर्याप्त है, लेकिन उन्हें संरक्षण की आवश्यकता है।
उनको उनके अधिकार दिए जाएं। जिन अधिकारों से उनको वंचित किया गया है उनके अधिकार उन्हें मिलने चाहिए। और उन्हें इस उद्देश्य प्रस्ताव में बहुत कुछ दिख रहा है कि आदिवासी समाज के लिए होने जा रहा है। जयपाल सिंह जी ने अपने इस उद्बोधन में जो बातें कही वो बड़ी जज्बाती थी। इन्होंने कहा कि हमें आपस में प्रेम के साथ एक साथ रहने की आवश्यकता है, हमें भौतिक जो दूरियां हैं इनको खत्म करने की ज़रूरत है, हम भावनात्मक संबंध चाहते हैं। तो जो ऐसे शब्द थे विधानसभा के लोगों का ध्यान खींचने वाले थे। जयपाल सिंह ने यद्यप पृथक निर्वाचिका की मांग तो नहीं की, लेकिन ये चाहते थे कि जो आदिवासी समाज के लोग हैं उनको विधायिका में प्रतिनिधित्व दिया जाए, जिससे कि आदिवासी समाज के और अल्पसंख्यकों के अधिकारों की सुरक्षा रहे। तो एक प्रकार से इन्होंने विधायिका में आरक्षण की मांग की। किसका आरक्षण? सीटों का आरक्षण। ये चाहते थे कि विधायिका में सीटों का आरक्षण हो जिससे आदिवासियों के हित सुरक्षित रहे। ओके, अब संविधान सभा में जब चर्चा आगे चली तो दूसरे ऐसे व्यक्ति जो प्रमुख दलित नेता थे वो थे doctor B R Ambedkar. Doctor B R Ambedkar राष्ट्रवादी आंदोलन के दौरान पृथक निर्वाचिका की मांग करने वाले नेता थे। ये उस समय संविधान सभा के मेंबर थे, लेकिन इन्होंने पृथक निर्वाचिका की मांग ना करके इन्होंने कहा कि समाज में जो अस्पृश्यता की भावना है, लोगों में दूरियां हैं, सामाजिक दूरियां हैं, इनको खत्म करने और इस समाज को विशेष संरक्षण देने की आवश्यकता है। लेकिन ये मानते थे कि इस समाज को केवल संरक्षण देकर के अस्पृश्यों की समस्या को खत्म नहीं किया सकता। उनका कहना था कि जो समाज में जो अस्पृश्यता की समस्या है या सामाजिक भेदभाव की समस्या है, इसका कारण क्या है? जातिगत जो विषमता की भावना है, जातिगत समाज के कायदे कानून और नैतिक मूल्य मान्यताएं जो चली आ रही हैं वर्षों से, जब तक उनको समाप्त नहीं किया जाएगा तब तक आदिवासियों को, दलितों को उनके अधिकार नहीं मिल पाएंगे।
इन्होंने कहा कि समाज में लोग जो ऐसी दमित जातियां हैं उनके श्रम, उनकी सेवा का तो इस्तेमाल करते हैं, किंतु उनके साथ सामाजिक दूरी बना करके रखते हैं, उनके साथ उठते बैठते नहीं हैं, खाना नहीं खाते हैं। तो इस प्रकार की जो चीज़ें हैं वो तभी समाप्त होंगी जब समाज में जो ऐसे मूल्य और मान्यताएं हैं उनको समाप्त किया जाए। और इसके लिए केवल संरक्षण से काम नहीं चलने वाला, इसके लिए कानून बनाने पड़ेंगे और उन कानून के द्वारा समाज में जो ऐसी मान्यताएं हैं इनको खत्म करना होगा, इन पर पाबंदी लगानी पड़ेगी। ये मान्यता थी इनकी। संविधान सभा के एक और सदस्य थे मद्रास के जे नागप्पा, वो मद्रास से आ रहे थे। जे नागप्पा ने कहा कि सदा कष्ट उठाते रहे, अब हम कष्ट उठाने के लिए तैयार नहीं हैं। हमें अपनी जिम्मेदारियों का एहसास हो गया है और हमें मालूम है कि हमें अपना अधिकार कैसे लेना है। इन्होंने कहा कि जो आदिवासी हैं, हरिजन हैं, वो संख्या की दृष्टि से अल्पसंख्यक नहीं है। इन्होंने कहा कि इनकी संख्या 20 से 25 परसेंट है, लेकिन इस समाज में ना तो शिक्षा रही और ना वो किसी प्रशासनिक अधिकार के मालिक रहे। उन्होंने दो चीज़ों के लिए, शिक्षा का अभाव था, प्रशासन से दूर रहे, इसलिए इस समाज के लोगों को अधिकार नहीं मिल पाया। अब हमको मालूम है कि हमको अपना अधिकार कैसे लेना है। इन्होंने कहा कि संख्यात्मक दृष्टि से हम कम नहीं हैं, लेकिन हमें अधिकार जो नहीं मिल पाए हैं उन अधिकारों को हमें अब लेना है और उसके लिए हम संघर्ष करेंगे। जे नागप्पा ने इस प्रकार जो हरिजन थे उनकी आरक्षण के लिए पैरवी की। दूसरे एक सदस्य थे मध्य प्रांत के के जे खांडेलकर, मध्य प्रांत से के जे खांडेलकर। इन्होंने सवर्ण बहुमत वाली जो संविधान सभा थी उसको संबोधित करते हुए कहा कि हमें हजारों सालों तक दबाया गया है और इतना दबाया गया है कि हमारी देह अब काम नहीं कर रही है, हमारा मस्तिष्क काम नहीं कर रहा है, हम भाव शून्य हो गए और हम अब आगे बढ़ने के लायक भी नहीं रह गए। यही हमारी स्थिति है। इन्होंने कहा कि इतना ज़्यादा शोषण हमारे समाज का हुआ है कि हम बहुत पिछड़े हुए हैं, लेकिन अब हम जग चुके हैं और हमें अपने अधिकार को लेना है। तो इस तरह के जे खांडेलकर ने अपना पक्ष प्रस्तुत किया। तो संविधान सभा में एन जी रंगा से लेकर के जयपाल, के जे खांडेलकर, जे नागप्पा, डॉक्टर बी आर अंबेडकर, इन लोगों ने ऐसे दमित जातियों के जो अधिकारों की मांग संविधान सभा में रखी।
यद्यप डॉक्टर बी आर अंबेडकर दलित समाज के सबसे बड़े नेता थे, लेकिन जब भारत स्वतंत्र हो गया, विभाजन हो गया, उसके बाद इन्होंने पृथक निर्वाचिका की मांग छोड़ दी थी। इन्होंने ऐसे संवैधानिक अधिकारों को दिलाने के लिए संविधान सम्मत व्यवस्था में विश्वास किया। डॉक्टर बी आर अंबेडकर चाहते थे कि समाज में जो अस्पृश्यता है, भेदभाव है, इसको दूर करने के लिए ऐसे कानून बनाए जाएं जिससे कि इस प्रकार का भेदभाव समाप्त हो। जैसे उस समय सार्वजनिक स्थानों पर जाने पर जो रोक थी, सार्वजनिक स्थान पर रोक, मंदिरों में प्रवेश पर रोक, अस्पृश्यता, इन पर कानून बनाए गए। यद्यप समाज के बहुत से लोग सोचते थे कि संवैधानिक कानूनों के द्वारा इस भेदभाव को समाप्त नहीं किया सकता, इसके लिए समाज में जो विचारधारा है उसमें परिवर्तन लाने की आवश्यकता है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने कानूनी प्रावधान किया, साथ ही साथ इन दलित जातियों के लिए विधायिका व सरकारी नौकरियों में आरक्षण की व्यवस्था की। जो ऐसी दलित जातियां थी उन दलित जातियों के लिए विधायिका में सीटों का आरक्षण, जिससे उनका प्रतिनिधित्व विधानसभा में, संसद में हो सके, साथ ही साथ सरकारी नौकरियों में आरक्षण की व्यवस्था भी की गई। तो मित्रों, इस प्रकार संविधान सभा में हुई बहस के बाद दलित हितों को सुरक्षित करने के लिए आरक्षण का प्राविधान संविधान के द्वारा किया गया। ओके, यहां इस बात को मैं और स्पष्ट करना चाहता हूं कि डॉक्टर अंबेडकर इन दलितों के हितों के संरक्षक थे, लेकिन उन्होंने भी ये जो आरक्षण की व्यवस्था थी मात्र 10 वर्षों के लिए इसका प्रावधान किया था। वो चाहते थे कि समाज में 10 वर्ष के बाद ऐसे वर्ग के लोग सामाजिक समानता का स्तर प्राप्त कर लेंगे और उसके बाद समाज के मुख्य धारा के साथ ये बराबरी के साथ सभी वर्गों के साथ संघर्ष करेंगे और आगे बढ़ेंगे, क्योंकि स्वयं उन्हें बैसाखी पर ज़्यादा विश्वास नहीं था। तो इस प्रकार संविधान में जो आरक्षण की व्यवस्था की गई थी वो मात्र 10 वर्षों के लिए की गई थी। ओके मित्रों, आपको वीडियो कैसा लगा आप अपनी प्रतिक्रिया भी देंगे, चैनल को लाइक था सब्सक्राइब भी करते रहेंगे। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ।